हमें ज़िंदगी एक चीज़ की उम्मीद तो हर समय देती है कि अभी भी कुछ देर नहीं हुआ है, है ना, हम लोग अभी भी काम कर सकते हैं। वैसे ही मैं ये कहूँगी कि अभी भी NEET2024 का जो प्रिपरेशन है वो गिनती पे आ चुका है, पर अभी भी देर नहीं हुआ है। शुरू करें तो हो सकता है, पर होने के लिए बहुत ज़्यादा मेहनत की ज़रूरत है, क्योंकि जो लोग दो साल से काम कर रहे हैं उन लोगों को तो बहुत टाइम मिला भाई प्रिपरेशन करने का, पर जिन लोगों को कुछ दिन पहले रियलाइज़ हुआ कि नहीं मेरे हाथ से बहुत ज़्यादा टाइम निकल चुका है और मैंने कुछ नहीं पढ़ा है, उन लोगों के लिए आखिरी बारी एक अलार्म है कि अभी कर लो, क्योंकि अभी भी टाइम है। ठीक है, चलो आज थोड़ा सा बात करते हैं कि थ्री मंथ्स में क्या हमारे पास क्या एक सौ दिन काफ़ी है NEET का प्रिपरेशन कंप्लीट करने के लिए? Is hundred days, hundred days में क्या मेरा प्रिपरेशन हो सकता है NEET में? चलो देखते हैं हो सकता है या नहीं हो सकता। ओके, तो पहली चीज़ है कि स्टडी आवर्स जो है ना उसे हमें आठ से नौ घंटा बनाना होगा। We have to make eight to nine hours of the study routine. Why? क्योंकि अचानक से एक दिन बोल के मैं अचानक से बोल दूँ कि मैं सोलह घंटे पढ़ने वाली हूँ, फिर तो मेरा सोलह घंटे नहीं होगा ना। This is a very natural thing. अगर मैं बोलूँ कि मेरा सोलह घंटे पढ़ने का है तो मैं सोलह घंटे नहीं पढ़ सकती। That's a very common thing, I think so. यही सबके साथ बहुत कॉमनली होता है। तो इसके लिए हम लोग क्या कर सकते हैं, इसके हम, इसके लिए हम लोग बेसिकली ये कर सकते हैं कि हम लोग आठ से नौ घंटे का एक रूटीन तो बना ही सकते हैं। अगर तुम ट्वेल्व में हो, अगर तुम ड्रॉपर हो, तुम कोई भी हो, आठ से नौ घंटा तुमने ज़िंदगी में पढ़ा हुआ है, ठीक है, तो वही आठ से नौ घंटे वाली लॉयल्टी लेके आनी पड़ेगी। और ये जो नौ घंटा, ये सोलह घंटे में धीरे धीरे एक्सपैंड होगा। यानी कि सोचो अगर तुम छः बजे उठना स्टार्ट किया आज, कल उसे पाँच करो, फिर उसे चार करो, तो तुम क्या करो, चार से एटलीस्ट रात नौ बजे तक का रूटीन बनाओ। हो गया तुम्हारा सोलह घंटा, है ना। This is enough for sixteen hours of study, है ना। तो वही मैं बता रही हूँ कि अपने टाइम टेबल को ना है जो अपग्रेड करना है हमें, ठीक है, पर उसके लिए हमें शुरुआती, शुरुआती तो हमें आठ से नौ घंटे से करना है, है ना। ठीक है, चलो सिलेबस कंप्लीट की बात करते हैं। सिलेबस हमें मार्च तक एक बारी कंप्लीट करना होगा। मार्च तक क्यों एक बारी कंप्लीट करना होगा? क्योंकि अप्रैल, जो पूरा अप्रैल है, ये हमारा प्रैक्टिस सेशन होगा, ठीक है। हम लोग यहाँ पे प्रैक्टिस करेंगे, क्योंकि प्रैक्टिस के लिए एक महीना, एक महीना कंपलसरी ज़रूरी है। अनफॉर्चुनेटली हम लोग का सिलेबस कंप्लीट नहीं हुआ, हम दो महीना हाथ में नहीं रख सकते, पर एक महीना तो रख सकते हैं ना। एक महीना भी अगर कोई अच्छे से प्रिपरेशन करता है, मई का कुछ दिन, कितना दिन, चार दिन, एक महीना चार दिन पकड़ लेते हैं। अगर कोई अच्छे से प्रिपरेशन करता है तो उसका कुछ ना हो, कुछ ना हो, उसका एक बेस तो रेडी होगा ना। ऐसा तो नहीं है कि बिल्कुल कुछ याद नहीं है, बिल्कुल कुछ नहीं हुआ है, ऐसा हो ही नहीं सकता। अगर कोई एक महीना डेडिकेटेडली पढ़ेगा तो उसका पूरा दो बुक्स कंप्लीट, मैंने दो सब्जेक्ट्स के बुक्स कंप्लीट हो जाएगा, है ना। तो एक महीना एक बारी, मतलब क्या ये एक हमें प्रैक्टिस सेशन के लिए रखना है, यानी कि अप्रैल घुस गया तो बस वन शॉट छोड़ दो, वन शॉट का कोई मामला ही नहीं चलेगा। फिर क्या करना है, सिर्फ और सिर्फ प्रैक्टिस करना है। पर मार्च तक एक बारी हमें सिलेबस कंप्लीट करना ही पड़ेगा, हमारे पास टाइम बहुत टाइट शेड्यूल में चल रहा है, तो इसीलिए मार्च तक हमें एक बारी सिलेबस कंप्लीट करना पड़ेगा। ओके, उसके बाद आते हैं रूटीन पे। रूटीन कैसा होना चाहिए, देखो बायो का ट्वेल्व पहले, केमिस्ट्री का ट्वेल्व पहले, फिजिक्स का ट्वेल्व पहले। ये क्यों कहा, ये मैंने स्पेशली बोर्ड स्टूडेंट के लिए कहा कि तुम एक काम करो कि तुम ट्वेल्व को पहले ले लो, ठीक है, उसके बाद तुम इलेवन कर लेना। पर बहुत सारे बायो स्टूडेंट्स ने मेरे को बोला, बायो स्टूडेंट ने बहुत सारे स्टूडेंट्स ने मेरे को बोला कि दीदी हमने ट्वेल्थ तो कर लिया है पर इलेवन का हमें कुछ भी याद नहीं है। देखो ये भी एक बहुत डेंजरस पार्ट है कि तुम्हें कुछ भी याद नहीं है, है ना। तो ये चीज़ को इग्नोर करने के लिए या इस चीज़ को प्रिवेंट करने के लिए तुम्हें स्टार्टिंग कब से करनी पड़ेगी, तुम्हें प्रिपरेशन की स्टार्टिंग करनी पड़ेगी अपना कहाँ से बताओ, जनवरी से। तुम्हें अपनी प्रिपरेशन स्टार्ट करनी पड़ेगी जनवरी से। अगर तुम जनवरी से प्रिपरेशन नहीं स्टार्ट करते हो तो तुम्हारा ये जो इलेवेंथ में मुझे कुछ नहीं याद है दीदी, ये वाला पार्ट नहीं जाएगा, ठीक है। तो मैंने एक you have to do it plan बनाया है। You have to do it मतलब करना ही पड़ेगा, ऐसा नहीं कि कल तक मैं पोस्टपोन कर दूँ, नहीं होगा ऐसा। जो जब करना है तभी करना पड़ेगा। जनवरी फिफ्टीन से फरवरी फिफ्टीन तक ट्वेल्व करो, फरवरी फिफ्टीन से मार्च फिफ्टीन तक इलेवन करो। अब जो लोग बोर्ड स्टूडेंट है उनके लिए ये इलेवेंथ वाला प्रोग्राम बहुत गंदा हो जाएगा, है ना। तो जो लोग बोर्ड स्टूडेंट हैं उन लोगों को मैं कहूँगी कि तुम जनवरी फिफ्टीन से फरवरी फिफ्टीन तक इलेवेंथ करो और फरवरी फिफ्टीन से मार्च फिफ्टीन तो तुम्हें वैसे ही ट्वेल्थ करना है, है ना। अब मैं थोड़ा सा समझाती हूँ कि तुम्हें कैसे करना है। देखो जो तुम्हारा नहीं हुआ है, अनटच्ड, अनटच्ड जो है तुम्हारा, अब उसे अभी तुम स्टार्ट करो, ठीक है। जैसे कि जो भी तुम्हारा जो भी काम है जो तुम्हारा अनटच्ड है इस मोमेंट पे, वो तुम अभी स्टार्ट करो। जो तुम्हारा सेमी प्रिपेयर हुआ है, क्या सेमी प्रिपेयर हुआ है, उसे तुम कब करना, उसको तुम मिडिल में क्या करना, रिवीजन दे देना, ठीक है। और जो तुम्हारा बहुत अच्छे से हो चुका है कंप्लीटेड, इसे तुम लास्ट में करना, ठीक है, इसे तुम लास्ट में करना। This is not for board student, this is for each and every student. तुम इलेवेंथ के हो, तुम ट्वेल्थ के हो, तुम ड्रॉप ड्रॉपर हो, तुमने दो तीन और ड्रॉप दे दिए हैं, तो तुम्हें यही रूटीन फॉलो करना है कि अनटच्ड, semi prepare and complete, ठीक है। इसे इस ऑर्डर पे लेके जाना है। जो तुम्हें अच्छे से पता है उसको तुम पहले नहीं पढ़ोगे, जो तुम्हें अच्छे से पता है वो तुम लास्ट में पढ़ोगे, जो तुम्हें बिल्कुल पता नहीं है वो तुम अभी पढ़ोगे, अभी से। तो तुम्हारा टारगेट क्या है? मेरे को जनवरी 15 से मेरा पूरा प्रिपरेशन स्टार्ट करना है। जनवरी 15 से मेरा मार्च 15 तक सब कुछ कंप्लीट हो जाना चाहिए, एक बारी कंप्लीट होना पड़ेगा। If you want to try one day one chapter करो। I know this is very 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 tough, but one day one chapter करो इफ़ पॉसिबल, क्योंकि अगर तुम ऐसे करते हो तो शायद ही तुम्हारा सिलेबस जो है वो मार्च तक हो जाएगा। मैं बिलीव करती हूँ अगर तुम वन डे वन चैप्टर करते हो तो तुम्हारा मार्च तक हो जाएगा। और डी पी पीस क्या करना है, नेक्स्ट दिन जब एक चैप्टर सोचो हो गया, एक चैप्टर तुम्हारा आज हो गया, उसका ना क्या करना है, टुमारो टुमारो उसका एक छोटा सा डी पी पी लगाना है। डी पी पी मतलब किसी एक टॉपिक पे नहीं, पूरा मिक्स्ड डी पी पी लगाना है, इधर उधर से लगाना है। और पैनिक नहीं करना है कि मेरे को नहीं आ रहा है, नहीं हो रहा है न्यूमेरिकल्स, पैनिक नहीं करना है, क्योंकि हमारे पास क्या है, हमारे पास पूरा का पूरा अप्रैल है, हमारे पास पूरा का पूरा अप्रैल है प्रैक्टिस करने के लिए, है ना। तो पैनिक बिल्कुल नहीं करना है, ठीक है। I hope I made you understand, okay. तो बस अगर इसी प्रोसेस में तुम्हारा चलता जाएगा रूटीन तो तुम कर सकते हो, ठीक है। कंसंट्रेशन के लिए मैं बिल्कुल कहूँगी कि मेडिटेट एवरी डे। क्या कुछ अच्छे अच्छे हैबिट्स के बारे में बात करते हैं, चलो। पहला अच्छा हैबिट है कि तुम्हें मेडिटेशन करना है। तुम्हें क्या करना है, मेडिटेशन करना है। ट्राई करो एवरी डे मॉर्निंग करने का, ठीक है। ये एक बहुत अच्छा प्रैक्टिस होता है जिससे कंसंट्रेशन अच्छी आती है, ठीक है। समटाइम्स प्रे टू गॉड, ताकि तुम्हारा जो डिग्निटी है वो मेंटेन रहे, है ना। उसके बाद क्या करना है, you should have a good sleep. Good sleep यानी कि तुम्हें at least seven hours, at least seven hours का तुम्हें क्या करना है, स्लीप शेड्यूल रखना है, ठीक है। स्लीप शेड्यूल रखना है। ये तीन चीज़ें भी मेंटेन करना है। जैसे तुम्हें प्रिपरेशन करते जाना है, वैसे ये तीन चीज़ें तुम्हें प्रिपेयर करना है, ठीक है। और मैं और, और एक चीज़ बता दूं मेरे चैनल के एस्पेक्ट पे कि जो एनटीए का नया टॉपिक है उसके ऊपर मैंने ऑलरेडी दो टॉपिक्स पे वीडियो कर दिया है, सॉरी तीन टॉपिक्स पे कर दिया है और दो टॉपिक्स मेरा बचता है, that is cockroach and new families. ये तुम्हारे पास बहुत जल्दी आ जाएगा, टेंशन लेने की बात नहीं है। पहले ये सब कर लो, फ्रॉग कर लो, चिकनगुनिया कर लो, ठीक है, ये सब कर लो। उसके बाद कॉकरोच, न्यू फैमिलीज़ मैं बिल्कुल दूंगी, मैंने कहा है मतलब मैं दूंगी। और एक चीज़ जिसके बारे में शायद मेरी यूट्यूब टीम को पता नहीं है पर मेरे telegram टीम को पता है, वो है ये। Can you see, can you see this thing?
जी हाँ, ये मेरे telegram चैनल पे चल रहा है। And trust me guys, trust me, इस पे बहुत जन पार्टिसिपेट कर रहे हैं। ये जो मिनी क्विज़ होता है ना एवरी डे, ये बायोलॉजी का हर चैप्टर से होता है। यानी कि मैं चैप्टर पहले से बता के रखती हूँ और उसके बाद ये मिनी क्विज़ होता है। एंड ये मिनी क्विज़ मैं सिर्फ दस क्वेश्चंस का लेती हूँ, ठीक है। And I announce the winner every day. Winner क्या होता है? विनर मेरा एवरी डे अनाउंस होता है, एवरी डे। आज भी मैं अनाउंस करने वाली हूँ, जो भी क्विज़ लूँगी उसके विनर्स मैं आज अनाउंस करूँगी। भाई क्यों ले रही हूँ मैं ये? बिल्कुल फ्री है, ऐसा नहीं है कि telegram पे आना है, जैसे क्विज़ बोर्ड में क्विज़ होता है, बिल्कुल वैसे ही क्विज़ होता है। तो मैंने ये क्यों किया है? ताकि तुम्हारा जो प्रिपरेशन है उसे इंटैक्ट तुम चेक कर सको कि तुम्हारा प्रिपरेशन कितना तगड़ा है। उसे चेक करने के लिए मैं ये, मैंने ये चीज़ बनाया है। And I am very happy to see to मतलब रियलाइज that छः से सात स्टूडेंट ऐसे रहते ही हैं जिनको नाइन तो मिलता ही है, है ना। छः से सात स्टूडेंट ऐसे रहते हैं जिनको नाइन मिलता ही है, यानी कि सोच सकते हो उनकी प्रिपरेशन कितनी तगड़ी है। अगर तुम यहाँ पे आते हो तो तुम्हें इनके साथ पार्टिसिपेट करने का मौका मिलेगा and they are very powerful students. तो क्या तुम कंपटीशन को बीट करना चाहते हो? तो जल्दी से जल्दी मेरे telegram पे आ जाओ। मेरे telegram का जो लिंक है वो एक्सपायर हो चुका है, उसका जो तुम्हें लिंक, ये जो telegram का लिंक है वो तुम्हें कम्युनिटी पोस्ट में दिखेगा। कहाँ पे दिखेगा? कम्युनिटी पोस्ट में, ठीक है, कम्युनिटी पोस्ट में दिखेगा और इस वीडियो के नीचे भी दिखेगा। कहाँ पे दिखेगा? वीडियो डिस्क्रिप्शन, ठीक है, तुम्हें वीडियो डिस्क्रिप्शन में भी दिख जाएगा ये, ठीक है। ओवरऑल मैं बस यही चाहती हूँ कि तुम ये वाला पूरा रूटीन फॉलो करो एंड मेरे telegram को ज्वाइन करो ताकि तुम एवरी डे हर एक चैप्टर के ऊपर दस क्वेश्चंस का टेस्ट दे सको। This will be a great practice for you. हाँ, मैं सच बता रही हूँ, it will benefit you the most, ठीक है। तो बस इसे बरकरार रखो एंड मैं ज़्यादा कुछ नहीं बोलना चाहती, बिल्कुल तुम्हारा टाइम वेस्ट नहीं करना चाहती हूँ क्योंकि मुझे पता है कि कितना ज़्यादा अभी तुम लोगों का पढ़ने का है, है ना। देखो मैं ये मानती हूँ कि जो मेहनत करता है वो लास्ट तक निकल जाएगा ही, है ना। चाहे वो एटी पे हो, चाहे वो ट्वेंटी पे हो, चाहे वो थर्टी पे हो, अगर उसने पूरा का पूरा हंड्रेड परसेंट लगा दिया तो वो निकल जाएगा। तो I wish that every one of you get NEET 2024 and congratulations for your upcoming life, क्योंकि सिर्फ तुम, ऐसा नहीं है कि तुम सिर्फ NEET देने वाले हो, तुम अपनी लाइफ में बहुत एंट्रेंस एग्जाम्स पे अपियर करने वाले हो and that will be great for you. So don't worry, बस अपनी प्रिपरेशन को अपने साथ ऑनेस्ट रहो, अपनी प्रिपरेशन के साथ ऑनेस्ट रहो एंड सब कुछ अच्छा जाएगा, ठीक है। मैं बता रही हूँ सब कुछ अच्छा जाएगा, ठीक है। एंड प्लीज़ मेरे telegram को ज्वाइन करना मत भूलना, because this Telegram is today very very important for your personal preparation. Personal preparation को ध्यान रखते हुए इस telegram को ज्वाइन करो। यहाँ पे सिर्फ तुम्हें क्विज़ नहीं मिलता है, यहाँ पे पीडीएफ्स भी मिलता है। एंड you know, जो लोग मेरे पास है, जो लोग मेरे साथ telegram से जुड़े हुए हैं, they know how exclusive my PDFs are. कुछ आउटर इन्फॉर्मेशन भी मैं ऐड करती हूँ जो कभी-कभी NEET में आने के चांसेस बन जाते हैं, ठीक है।
यानी कि मैं पूरा का पूरा सजेशन देती हूँ कि कैसा NEET में क्वेश्चन आना चाहिए। एंड समटाइम्स समटाइम्स मेरे सजेशन मैच भी हुए हैं, अगर तुम मेरे पुराने स्टूडेंट से पूछो तो, ठीक है। तो कभी-कभी जो सजेशंस होते हैं वो मैच भी हो जाते हैं, ठीक है। तो मैं जो आउटर इन्फॉर्मेशन देती हूँ उसे ध्यान पे रखो। क्या करना है, उसे थोड़ा सा ध्यान पे रखना है। पर यहाँ पे तुम्हें pdfs बहुत एक्सक्लूसिव मिलेगा, बिल्कुल डिटेल में मिलेगा, ऐसा कोई डिटेल नहीं रहेगा जो छूटा हुआ होगा, ठीक है। यहाँ से तुम pdfs कलेक्ट कर सकते हो, यहाँ पे तुम आके टेस्ट भी दे सकते हो। और जो मेरे फर्स्ट फाइव विनर्स बनेंगे उनके लिए मैं गिव अवे भी रखूँगी। जो लोग मेरे telegram से जुड़े हैं उन लोगों को मैं फिर से बता दूँगी, जो मेरे फाइव विनर्स बनेंगे हर एक वीक के, उनको मैं कुछ ना कुछ गिव अवे दूंगी, या तो माइंड मैप्स, या तो pdf, या तो कुछ न्यूमोनिक्स, कुछ ना कुछ तो मैं उन लोगों को गिव अवे ज़रूर दूंगी, क्योंकि हर मेहनत का एक रिवॉर्ड होना चाहिए और मैं भी रिवॉर्ड देने वाली हूँ, ठीक है। सो I hope मैंने neet 2024 के बारे में तुम्हें थ्री मंथ्स में कैसे प्रिपरेशन करना है इसके बारे में बता दिया है। अगर तुम्हें इसकी डिटेल चाहिए, यानी कि डिटेल प्लानिंग चाहिए कि कब कौन सा करूँ, कितना टाइम लूँ, तो ये तुम मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। मैं उस हिसाब से बिल्कुल दूसरा एक वीडियो लेके आऊँगी जहाँ पे मैं प्लानिंग की बात करूँगी कि कैसे प्लानिंग को करना है। इलेवेंथ से अगर स्टार्ट करो तो कैसा प्लान होगा, ट्वेल्थ से अगर स्टार्ट करो तो कैसा प्लान होगा, ठीक है। इस बारे में अगर तुम्हें कोई वीडियो चाहिए तो वो डिस्क्रिप्शन में, I mean sorry comment box में ज़रूर कमेंट करना, मैं तुम्हारे लिए ज़रूर बनाऊंगी। अब तक के लिए बाय, ऑल द बेस्ट, सब कुछ अच्छा होगा, बस पैनिक नहीं करना है, ठीक है। Okay, thank you everyone.